नमस्कार, दिन भर के अंतर्राष्ट्रीय खबरों की सीरीज पर आपका स्वागत है। आज के इंपॉर्टेंट हाइलाइट्स की बात की जाए तो पहली खबर सामने निकल के आ रही है, जहां पर भारत, पाकिस्तान, मालदीव और चीन को काउंटर करने के लिए Lakshadweep में नए एयरफील्ड्स तैयार करने जा रहा है और यहां पर हम इजीली मल्टीपल ऑपरेशंस कर पाएंगे। दूसरी अपडेट कि पेरिस ओलंपिक में आईएसआईएस का बड़ा हमला हो सकता है, इसको लेकर के कई इंटरनल रिपोर्ट सामने आ चुकी हैं। तीसरी अपडेट कि भारत सरकार ने प्रोजेक्ट सेवनटीन बी को मंजूरी दे दी है, जिसके तहत बहुत ही एडवांस और पावरफुल warships भारत में तैयार किए जाएंगे। चौथी अपडेट कि कुछ ही दिनों बाद ताइवान पर एक बड़ा हमला होने वाला है चीन की तरफ से। फिफ्थ अपडेट कि जो बाइडन राष्ट्रपति उम्मीदवार से अपना नाम वापस लेने की तैयारी में है। एंड सिक्स अपडेट कि इजरायल पर एक बड़ा आतंकी हमला देखने को मिला है। आइए आज के इस वीडियो में ये सभी अपडेट्स आपको डिटेल्स में बताते हैं। यदि आपको हमारी ये सीरीज पसंद आ रही है तो इसे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। सबसे पहली अपडेट की बात की जाए तो भारत Lakshadweep में दो नए एयरफील्ड्स तैयार करने जा रहा है। इन नए एयरफील्ड्स के माध्यम से हम यहाँ पर मल्टीपल प्रोजेक्ट सेटअप करेंगे और यहाँ से आसानी से निगरानी रखी जा सकती है मालदीव के अंदर होने वाली किसी भी चाइनीज एक्टिविटी को डायरेक्टली मालदीव पर, इसके अलावा पाकिस्तान पर भी। यदि आपको याद हो तो कुछ दिनों पहले ही पीएम मोदी Lakshadweep जाते हैं, जिसको लेकर के मालदीव के अलग-अलग मिनिस्टर्स पीएम मोदी पर अनाप शनाप टिप्पणियां करते हैं और उसके बाद ही भारत और मालदीव के रिश्ते खराब होने लग जाते हैं। और मालदीव की ये सिचुएशन अब इतनी ज्यादा बुरी हो चुकी है कि भारत से जाने वाला टूरिज्म अब मालदीव में बहुत तेजी से डिक्लाइन हुआ है, जिससे सीधे-सीधे मालदीव की अर्थव्यवस्था को इम्पैक्ट पड़ा है। और अब भारत वही टूरिज्म Lakshadweep की तरफ अट्रैक्ट करने की तैयारी में है, जहां पर जो दो नए एयरफील्ड्स तैयार किए जाएंगे इसमें न केवल विमानों को उड़ने या फिर उतारने की सुविधा दी जाएगी, बल्कि यहाँ पर ट्रांसपोर्टेशन, मेंटेनेंस, विमान से जुड़ी हुई जितनी प्रकार की सेवाएं हैं यहाँ पर की जाएगी। अगर और ज़्यादा डिटेल्स की बात की जाए तो runways, taxiway, apron, air traffic control बनाया जाएगा, जिससे आसमान में उड़ रहे किसी भी प्लेन को किसी प्रकार की दिक्कत न हो। इसके अलावा check in counter, security check, baggage claim, gate, duty free shop और फूड कोर्ट्स भी यहाँ पर तैयार किए जाएंगे। न सिर्फ इतना बल्कि ट्रांसपोर्टेशन के लिए कार्गो टर्मिनल्स और फ्रेट हैंडलिंग की सुविधा भी यहाँ पर दी जाएगी और माल लोडिंग और अनलोडिंग की पूरी फैसिलिटीज यहाँ पर तैयार की जानी है। एक्सपर्ट्स के मुताबिक भारत का ये प्रोजेक्ट भारत के लिए एक नया गेम चेंजर बन सकता है। फिलहाल भारत की इस बड़ी तैयारी के लिए कमेंट बॉक्स में जय हिंद जरूर लिखिएगा। दूसरी इंपॉर्टेंट अपडेट की बात की जाए तो पेरिस ओलंपिक में आतंकी हमले होने के high alert जारी किए जा चुके हैं। असल में फ्रांस की राजधानी पेरिस के अंदर होने वाले ओलंपिक समारोह के अंदर आतंकी हमला होने का खतरा मंडरा रहा है और इस चीज की आशंका कई सीक्रेट एजेंसीज ने ऑलरेडी फ्रांस को पहुंचा दी है। और यहां पर जो बड़ा हमला हो सकता है इसमें ISIS-K ग्रुप ओलंपिक को अपना निशाना बना सकता है। फिलहाल इस खतरे को टालने के लिए फ्रांस की जितनी भी सिक्योरिटी एजेंसीज हैं पूरी तरीके से चौकन्नी हो चुकी हैं। सभी सिक्योरिटी चेक्स प्रॉपर तरीके से किए जा रहे हैं। साथ ही पहले की तुलना में सिक्योरिटीज और ज्यादा एनहेंस की जा चुकी है। आपको बता दें पेरिस ओलंपिक की शुरुआत छब्बीस जुलाई से होने वाली है और ये ग्यारह अगस्त तक चलेगा। इसमें दुनिया भर के टॉप प्लेयर्स शामिल होने वाले हैं, बड़े-बड़े प्लेयर्स यहाँ पर आएंगे। लेकिन दुख की बात यह है कि ऐसा पहली बार नहीं है, बल्कि ओलंपिक जैसे इंपॉर्टेंट इवेंट्स में कई बार आतंकी घटनाएं देखने को मिल चुकी हैं। इसीलिए फ्रांस की सिक्योरिटी एजेंसीज पर अब बहुत ज्यादा प्रेशर बन रहा है सिक्योरिटीज बढ़ाने के लिए, जहां पर यह आतंकी संगठन कई अलग अलग कंट्रीज में ऑपरेट करता है और इनके ग्रुप मेंबर्स भी अलग अलग देशों में पाए जाते हैं। हाईलाइट्स कंट्रीज की बात की जाए तो तजाकिस्तान, ईरान, अफगानिस्तान और मध्य एशिया में कई ऐसे देश हैं जहां पर ऐसे संगठन हमेशा से ही पनपते आए हैं। तीसरी इंपॉर्टेंट अपडेट की बात की जाए तो भारत सरकार ने प्रोजेक्ट 17 बी को अप्रूवल दे दिया है। इस प्रोजेक्ट के तहत समुद्र में तैरने वाले बड़े बड़े शिप, जिन्हें डिस्ट्रॉयर के नाम से जाना जाता है, जिनके ऊपर कई प्रकार के एडवांस मिसाइल है, कई प्रकार के कैनन्स और रडार सारी चीजें इंस्टॉल होती हैं और ये अलग अलग नेवीज में इस्तेमाल होने वाला बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट माना जाता है। और इसी डिस्ट्रॉयर को प्रोटेक्ट करने के लिए जरूरत पड़ती है स्टेल्थ frigates की। और अब ऐसे ही दो स्टेल्थ frigates को बनाने का अप्रूवल प्रोजेक्ट 17 बी के तहत भारत सरकार ने अप्रूव कर दिया है, जिसमें मझगांव डॉकयार्ड लिमिटेड और Garden Reach Ship Builders and Engineering, जिसे हम जी आर एस ई के नाम से जानते हैं, ये दोनों ही कंपनीज इस प्रोजेक्ट में काम करने वाली हैं। ये प्रोजेक्ट भारत के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि इसमें लगी हुई A to Z technologies Bharat खुद से ही तैयार करेगा। इसमें जितना भी कंट्रोल सिस्टम है, रडार सिस्टम है, ये ऑलरेडी बी ए एल की तरफ से तैयार किया जा चुका है और भारत की इस डिफेंस पी एस यू को इस प्रोजेक्ट में काफी ज्यादा एक्सपीरियंस है। वहीं इन नए स्टेल्थ frigates के ऊपर ब्रह्मोस क्रूज मिसाइलें लगाई जाएंगी, एंटी सबमरीन हथियार और कई प्रकार के इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम इंस्टॉल किए जाएंगे और इन सभी चीजों का प्रोडक्शन भारत के अंदर ही किया जाना है। अगर भारत के कुछ इंपॉर्टेंट destroyers की बात की जाए तो जिस तरीके से I N S Rajput, I N S Mumbai, Kolkata और विशाखापट्टनम है, इनको प्रोटेक्ट करने के लिए इस तरीके के warships बनाने बहुत जरूरी हैं क्योंकि करोड़ों रुपए की लागत से तैयार हुए ये डिस्ट्रॉयर नेवी का एक बहुत इंपॉर्टेंट हथियार हैं। क्या सोचते हैं आप इस प्रोजेक्ट के बारे में, हमें कमेंट्स में जरूर बताइए। चौथी इंपॉर्टेंट अपडेट की बात की जाए तो ताइवान पर सिर्फ एक हफ्ते के अंदर चीन एक बड़ा हमला करने वाला है और ये कोई छोटी मोटी एजेंसी नहीं बल्कि जापान की एक काफ़ी बड़ी एजेंसी ने अपनी रिपोर्ट में खुलासा किया है। अब जैसा कि आप लोग जानते होंगे कि जिस तरीके से भारत, ताइवान, अमेरिका मिलकर के लगातार चीन के ऊपर प्रेशर बना रहे हैं और बीते कुछ महीनों में चीन और ताइवान के बीच जिस तरीके के कॉन्फ्लिक्ट देखने को मिले हैं, इससे दोनों देशों के बीच वॉर की सिचुएशन और ज्यादा बढ़ चुकी है। इसी बीच जापान की सरकारी मीडिया ने अपनी रिपोर्ट पब्लिश करते हुए बताया है कि चीन जल्द ही ताइवान पर एक बड़ा आक्रमण कर सकता है। ताइवान को जरूरत है कि एडवांस हथियार वो पहले से तैनात कर ले, अदरवाइज ताइवान को काफी बड़ा डैमेज भी झेलना पड़ सकता है। और यदि इस रिपोर्ट के वेरिफिकेशन की बात की जाए तो ऑलरेडी चाइना ने 20 plus warships already South China Sea में डिप्लॉय कर दिए हैं। तीन इंपॉर्टेंट एंड बहुत बड़ी मिलिट्री एक्सरसाइज चाइना के द्वारा कंडक्ट की जा रही है। इसके अलावा एक और मिलिट्री एक्सरसाइज जो कि वो रूस के साथ कर रहे हैं, यानी कि साउथ चाइना सी के अंदर चाइना खुद को और ज्यादा मजबूत करने में लगा हुआ है। वहीं दूसरी तरफ नॉर्थ कोरिया चाइना के साथ खड़ा है, जहां साल 2023 में ऑलरेडी चाइना की तरफ से ताइवान पर इस तरीके का हमला किया जा चुका है, काफी ज्यादा डैमेज ताइवान को पहुंचाया गया था। लेकिन अब जापान की योमिउरी शिंबुन ने इस रिपोर्ट का खुलासा किया है कि अब ताइवान को बड़ी तैयारी करके रखनी होगी। और इस नई रिपोर्ट के बाद अमेरिका के कई एडवांस फाइटर जेट्स आपको ताइवान में उतरते हुए नजर आएंगे। पांचवी इंपॉर्टेंट अपडेट की बात की जाए तो ये सामने निकल के आ रही है अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन की तरफ से, जहां पर जिस तरीके के उनके मेंटल स्टेटस इस समय है, भले ही वो या उनके हेल्थ एक्सपर्ट्स इस बात को क्लेम ना करते हो, लेकिन जैसा रिजल्ट पूरी दुनिया ने देखी है इस चीज़ को लेकर के अब इनकी ही पार्टी ने इनके ऊपर ही इंटरनली सवाल खड़े करने शुरू कर दिए हैं। लेकिन इस बीच एक खबर सामने निकल के आ रही है कि जो बाइडन अब राष्ट्रपति चुनाव की उम्मीदवारों की लिस्ट से अपना नाम छोड़ सकते हैं। असल में अमेरिका की काफी बड़ी न्यूज एजेंसी जिसे हम न्यूज मैक्स के नाम से जानते हैं, इसने इस रिपोर्ट का खुलासा किया है। इन्होंने बताया कि जो बाइडन राष्ट्रपति पद की दौड़ से बाहर हो सकते हैं और ये अपनी जगह पर अपनी ही पार्टी के किसी और काबिल इंसान को लाने की तैयारी में है। यदि आपको याद हो तो कुछ दिनों पहले ही अमेरिका के अंदर एक प्रेसिडेंशियल डिबेट देखने को मिलती है, जिसमें डोनाल्ड ट्रंप और जो बाइडन एक दूसरे के आमने सामने पड़ते हैं, लेकिन यहाँ पर डोनाल्ड ट्रंप और ज्यादा भारी हो जाते हैं। लेकिन रिसेंटली डोनाल्ड ट्रंप पर हुए हमले के बाद अब उनकी पावर और ज्यादा बढ़ती हुई नजर आ रही है। ऐसे में जो बाइडन की हेल्थ सिचुएशन को देखते हुए ये इस पद से पीछे हटते हुए अपनी जगह पर किसी स्ट्रांग व्यक्ति को लाते हैं तो इनके चांसेस बढ़ जाएंगे कि इन्हें काफी बड़ा वोट शेयर मिल सकता है। सिक्स इंपॉर्टेंट अपडेट की बात की जाए तो इसराइल के एक जगह जिसका नाम है तेल अवीव, वहां पर अमेरिकी दूतावास के पास एक बहुत बड़ा आतंकी हमला देखने को मिला है, जिसमें एक लोग ने अपनी जान गंवा दी है और कई लोग घायल हो चुके हैं, जिससे ये पता चलता है कि दुनिया के अंदर एक बार फिर आतंकवाद बढ़ना शुरू हो चुका है। लास्ट जम्मू एंड कश्मीर में हमने एक महीने में पांच से भी बड़े अटैक्स देखे हैं और अब इसराइल जिसके पास इतनी एडवांस टेक्नोलॉजीज हैं वहां पर भी ऐसे हमले नोटिस किए जा रहे हैं। डिटेल्स की बात की जाए तो शुक्रवार को सुबह इसराइल के इसी लोकेशन पर एक बड़ा विस्फोट देखने को मिलता है, इसमें एक शख्स की मौत हो गई और कम से कम दस लोग घायल हुए हैं। इस बात का खुलासा खुद इजरायली सेना ने बताया है कि ड्रोन से यहाँ पर काफी बड़ा हमला किया गया। अब यहाँ पर कोई आतंकी ग्रुप था या फिर इनके साथ इनके कॉन्फ्लिक्ट चल रहे हैं, इनकी तरफ से हमला किया गया है, इस बात की पुष्टि अभी तक नहीं हो पाई है। फिलहाल सेना की तरफ से सभी चीजों में एक्टिविटीज तेज की जा चुकी हैं, सारी रिसर्च की जा रही है जिससे ये क्लियर हो सके कि एग्जैक्टली कहां से हमला हुआ है और इसराइल इसे काउंटर कर सके। फिलहाल लगातार बढ़ रही इन आतंकी घटनाओं पर आप क्या सोचते हैं हमें कमेंट्स में जरूर बताइए। यदि आपको हमारी ये न्यूज सीरीज पसंद आ रही तो इसे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। वंदे मातरम, भारत माता की जय।